आज जड़ी बूटी दिवस है और साथ ही साथ आचारे बालकृष्ण का जनम दिन भी है ऐसे में पंद्जली फेस टू में जड़ी बूटी दिवस समारो आयोजित किया गया ऐसे में आचारे बालकृष्ण ने कहा कि हमें प्राकर्ति की रक्षा करनी चाहिए साथ ही साथ उन्होंने अपने शोद के बारे में भी बताया कि देश के ख़दान की कीटनाशकों और रसायनों का पता लगाने के लिए पंदजली ने एक नए अनुसंदान किया है जिसको परसिद्ध रिसर्च जेर्नल ने परकाशित किया है इस अनुसंदान के माध्यम से जीवन का जो लक्षे था उसकी प्राप्ति में हमने कितना कदम अपने आगे बढ़ाएं कितनी चीजें जिसके पर हमें पुना हम चिंतन करना चाहिए और विशेश करकर के क्योंकि हमारे हां इसलिए हम बर्षवर में जितना रिसर्च करते हैं उसंदान करते हैं लेखन कार बड़ा कारिक्रम चलता है पुर्देश खंद्र हमारे से जुढ़े हैं जब्षार उपन करते हैं वनस पतियों को LINDA चाहिए तो इसी तरह से सब है और इसी को समझाने का हम इस तरह के आयूजन के माध्यम से करते हैं तो जन्वदीन तो बहाना है जड़ी भूटियों को लगाना है बढ़ाना है उगाना है सब को प्रासंगिक है आज हमने देखा कि पिछले गर्वी बहुत जादा है देखी यह हम जब प्रकृति के साथ हम जितना खेलवाड करेंगे तो प्रकृति भी हमारे साथ खिलवाड करेगी तो प्रकृति के थपेड़ा पड़ता है तो हम सब को बहुत क्रश्ट होता है प्रकृति के थपेड़ों को जगह प्रकृति का आशिवाद प्राप्त हो इसके लिए विक्षार ओपन पेड़ उसके लिए बहुत ही सिंपल प्रासेस के ऊपर हम लोगों ने काफी रिसर्च किया था उसको इंटरनाशनल एक्सप्ट किया गया है और अभी उसके पर जो उसको जो एकुपमेंट्स जो बनाना है वो काम भी बहुत तेजी की तरफ है बहुत जल्दी ही हम समपुर्ण सामने उसको प्रस्तूत करेंगे कब तक माल है कि हम लोग दो तिन मेने के अंदर क्योंकि काफी काम फाइनल स्टेज पर है लास्ट ट्राइल के लेवल पर चल रहा है वह बहुत जल्दी आज़ाए जिनका बड़ा अभाव है तो उसके बार बड़ा सुल पूल टेस्टिंग लाब के लिए भी नहीं इंडिविजियर लेवल पर अपने घर में खीचन में भी जैसे हम लोग उने इसमें शहद दूध तेल घी इस तरह के पदार्थों का भी एक स्ट्रिप से आप मैक्सिमम जो अडल्टेशन है उसको मैपिंग कर सकेंगे तो सबजियां है डाले है अन में बैठ करके लाब वाली जितने भी जो परेमिटर्स हैं उसके माध्यम से आप एनलाइस कर सकेंगे कि यह खाने योग है या नहीं है यह इतना सस्ता हुआ कि लोग घर में रख सकेंगे और उसमें से हम दो लेवल पर ला रहे हैं एक लेवल पर तो जो स्ट्रिप है जैसे आप ब्लड स्यूगर मैपते हैं ऐसे ही आप उसके अन्न का एक बूंद को एक पीस करके थोड़े से चुटकी भर उसमें डाल करके आपको रिपोर्ट आ जाएगा हम इस लेवल पर प्रयास कर रहे हैं